नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका tc Tailor चैनल में। दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ये जो हाफ शटल छोटी मशीन है, ये अगर आपकी नीचे बोबिन का धागा काट देती है तो उसको किस तरीके से आप सही कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से आप सही कर सकते हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको बिल्कुल ही समझ में आ जाएगा और आप अच्छे से घर पे ही आप अपने सही कर सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले ये आपको बताएंगे कि ये धागा काटती क्यों है, वो मैं आपको दिखाऊंगा और कहाँ से काटती है, उसके बाद आपको खुद ही समझ में आ जाएगा। उसके बाद हम फिर सही करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर थोड़ी सी मशीन चलाते हैं। देखिए ये हमने लगाया है, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा चला दिया। ओके, अब इसको हम इधर से दिखाते हैं आपको। अब देखिए हम इसको चलाएंगे, ये देखिए, और ये देख इसका जो niche ka dhaga है ये देखिए कहाँ से जाता है। देखिए ये बोबिन का धागा है, ये इसमें रगड़ रहा है इधर साइड में, ये देखिए साइड से, ये देखिए ये वाला धागा है, ये ऊपर वाला है। अगर ये भी कट रहा है यहाँ पर तो भी आप चेक कर सकते हैं, यानी कि दोनों में आप चेक कर सकते हैं। और बोबिन का धागा है ये वाला, ये जो छोटा वाला है ये है। तो ये देखिए ये यहाँ से आता है और फिर से देखिए ऊपर साइड में यहाँ पर रगड़ता है। यहाँ पर अगर धार है तो आपकी प्रॉब्लम होती है। तो दूसरी चीज़ पत्ती लगी होती है, उसमें अगर धार है या कटा हुआ है वहाँ पर तो उसको भी सही करना होता है। तो यानी कि ये वाला जो हिस्सा है और पत्ती वाला हिस्सा, तो दोनों यहाँ पर ही प्रॉब्लम करते हैं। ओके, तो यहाँ से ही धागा निकलता है, यहाँ से ही धागा आपका कट जाता है अगर धार होती है। तो अब हम इसको इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं और सही करते हैं। तो दोस्तों जो रेगमाल लेना है आपको बिल्कुल महीन वाला लेना है, जो पुट्टी छुटाते हैं जिससे वो कागज़ वाला आता है, दस रुपये का चार मिलते हैं बड़े बड़े पीस, तो वो वाला ले लेंगे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो ये थोड़ा सा उससे कागज़ वाले से हल्का सा मोटा है, मतलब खुरखुरा ज़्यादा है ये। और हमें चिकना करना हो कोई भी चीज़ और अच्छे से, तो हम इसके ऊपर वाले जो बुरादे हैं मतलब वो थोड़े से छुटा देंगे तो अंदर का थोड़ा सा चिकना निकल आएगा। तो इस तरीके से भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, वरना कागज़ वाला ले लेंगे रेगमाल तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। तो देखिए इधर से बोबिन लगी होती है और यहाँ से धागा आता है और ऐसे करके अंदर साइड में यहाँ पर टकराता है, ये रहा, और फिर इधर से निकल जाता है। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, रेगमाल लेना है इस तरीके से, और ये किनारियों पे अगर आपकी धार हो चेक कर लें, होगी ज़रूर ही, तो अच्छे से आप इसको रेगमाल से साफ़ कर लें, या फिर गोल वाली रेती हो तो उससे भी साफ़ कर सकते हैं। ओके, तो जब तक ये साफ़ ना हो जाए, आराम से बैठ के साफ़ करें, जब तक ये साफ़ ना हो जाए जब तक आप उसको साफ़ करते रहें, समझ गए ना। अगर गोल वाली रेती है या फिर पतला रेगमाल आपको लेना है।
इस तरीके से बना लेना है, इस तरीके से। और उसके बाद इसको यहाँ पर साफ़ करना है इस तरीके से बनाने के बाद। तो अच्छे से आपको इस तरीके से साफ़ करते रहना है और बिल्कुल ये बेहतरीन साफ़ हो जाए और बिल्कुल खुरखुरापन ना रहे, एकदम चिकनी हो जाए यहाँ पर, तो फिर आपको और इधर साइड में भी देख लें, इधर साइड में भी साफ़ कर लेना है। तो यानी कि मतलब हमने आपको डेमो दिखा दिया है कि ये नई मशीन है, ये नहीं काट रही है, लेकिन बहुत से लोगों की machine dhaga काटती है। तो यहाँ पर ये चीज़ इस्तेमाल करेंगे तो उसके बाद आपकी machine dhaga नहीं काटेगी। ओके, तो यहाँ पर धार वगैरह होती है, तो ये सब सारी चीज़ें यहाँ पर साफ़ कर लेना है अच्छे से। तो तो ये जो हिस्सा है ये बीच का, ये और ये साइडें जहाँ पर धागा लड़ता है, मैंने आपको दिखा दिया, वहाँ पर ही साफ़ करना होता है। तो ये देखिए पत्ती लगी हुई है, अगर यहाँ पर धार वगैरह हो या फिर कटी हुई हो, यहाँ से कहीं से ख़राब हो पत्ती, तो उसको साफ़ कर लें अच्छे से। तो ये हो गया नीचे का जो धागा है वो काटती है, लेकिन अगर ऊपर का धागा काटती है तो आप कमेंट करेंगे तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा अलग से। तो इतना आपको काम करना है सिर्फ बस, यानी कि अच्छे से ये वाला जो हिस्सा है ये खूब अच्छे से साफ़ कर लेना है। और उसके बाद ये पत्ती भी आप चेक कर लें, अगर इसमें अगर आपके धार वगैरह कुछ लगे तो इसको भी निकाल के पत्ती चाहे अच्छे से साफ़ कर लें, चिकनी कर लें बिल्कुल ही, अगर खुरखुरी हो या फिर जो है ऐसे भी साफ़ कर सकते हैं। ये यहाँ पर चेक करके देखें, खुरखुरापन हो अगर यहाँ पर, अगर आपकी उंगली फंस रही है या फिर यहाँ पर, तो वहीं पर ही अच्छे से साफ़ करें। अब देखिए इधर साइड में तो मैंने आपको दिखा दिया धागा लड़ता है, अब पत्ती पर कहाँ पर लड़ता है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसको हमने फिट कर दिया और यहाँ पर पेंच लगा देना है, सिंपल सा, इसमें ज़्यादा कुछ होता नहीं है। तो ये सभी लोग कर लेते हैं। तो ये पेंच लगा देंगे तो ये बस लग गई। ओके, और इसमें कुछ नहीं होता है करने को। तो ये देखिए ये हमने यहाँ से लिया है। ओके, तो यहाँ पर क्या होता है कि कभी कदार यहाँ से भी धागा काटती है, ये देखिए ये इसमें लड़ने के कारण। अब इसको हम चलाते हैं, ये देखिए ये यहाँ पर भी लड़ रहा है धागा, है ना। तो यानी कि ये पत्ती जो है यहाँ से भी धागा कभी कदार काट देती है अगर धार वगैरह हो जाए तो। यानी कि दोनों जगह आपको चेक कर लेना है, जहाँ पर धार हो वहाँ पर आपको धार ख़त्म कर देनी है। लेकिन अब देखिए यहाँ से भी धागा रगड़ रहा है और इधर साइड में आपको दिखाता हूँ, और ये देखिए ये यहाँ पर भी धागा आता है। ओके, तो यहाँ से भी काटती है, ये देखिए, ये देखिए ये।
तो बैक साइड में, इधर साइड में और इधर, मतलब जहाँ पर भी इन दोनों जगह से ही धागा काटती है तो यहाँ पर आपको चेक करके धार को ख़त्म कर लेना है, मतलब रेगमाल से घिस लेना है अच्छे से। तो इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं अगर niche ka dhaga kat rahi हो। इससे क्या, अगर आपको कभी कभार ऊपर भी काट देती है तो भी यहाँ से आप चेक कर लें। वैसे तो ऊपर के काटने के बहुत से और भी कारण होते हैं, जैसे कि पटली है, पटली से काटती है ऊपर का धागा, और जो होता है और शटल है अंदर का जो, वहाँ से भी ऊपर का धागा काट देती है, लेकिन niche ka dhaga ज़्यादातर यहाँ से ही काटती है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। तो ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।